नमस्ते डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का PT education पे। The next Asian miracle that is Vietnam. तो आज का ये वीडियो Vietnam के बारे में है। क्या Vietnam एशिया में अगला चमत्कार कर चुका है, जैसा कि पहले जापान ने किया, फिर उसको फॉलो करते हुए चाइना और साउथ कोरिया ने किया, तो क्या उसमें चौथा नंबर Vietnam का है? इस बारे में हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ थोड़ा सा Vietnam की हिस्ट्री, Vietnam कैसे नॉर्थ और साउथ Vietnam में डिवाइड हुआ था, कैसे यहाँ पे कम्युनिस्ट पार्टी का रूल है, उसके बावजूद भी यहाँ पे हाई जीडीपी ग्रोथ रेट हमें देखने को मिलती है, पर कैपिटा इनकम में वृद्धि देखने को मिलती है और प्रॉस्पेरिटी और पीस देखने को मिलती है। वो देश जहाँ पे अमेरिका लगभग 15 से 20 साल लगातार, एक समय अमेरिका के यहाँ पे 5 लाख सैनिक थे, लगातार बम्बार्डिंग की, उसको पूरा नुकसान पहुंचाया, कैसे आज वो अपने पैरों पे खड़ा होकर के लगभग 40 साल के दरमियान, अगर आप इसे देखेंगे 1980s के बाद से 2020 तक का ये पूरा टाइम है जिसमें Vietnam ने ये मिरेकल को पॉसिबल कराया है। 1980s तक Vietnam वैसा ही था जैसा 1980s में चाइना था, यानी कि Vietnam और चाइना से फार बेटर पोजीशन में इंडिया हुआ करता था। लोग इंडिया को ज़्यादा बेटर मानते थे कैपिटल इन्वेस्टमेंट के लिए, बाकी चीज़ों के लिए, पढ़ाई के लिए, इंस्टीट्यूशनल जानकारी के लिए। और यहाँ पे आप Vietnam के जो फाउंडिंग फादर्स हैं, जिन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी Vietnam की बनाई और जिन्होंने इस लड़ाई के समय अमेरिका के साथ काफ़ी सपोर्ट किया, हो ची मिन, इनका नाम आप देख सकते हैं, ये इनकी मूर्ति है और इनके नाम से एक शहर भी है जो कि अभी मैं आपको मैप में दिखाऊंगा। तो ये हो ची मिन साहब हैं, इनकी आप अलग से एक पोर्ट्रेट देख सकते हो। अमेरिका वाले और जितने भी कैपिटलिस्ट वर्ल्ड के लोग हैं, ये इनसे सख्त नफरत करते थे। और अगर आपको मैं बताऊं तो एक मूवी है, आप उसे ज़रूर देखिएगा। जैसे Vietnam वॉर के ऊपर कई मूवीज़ बनी हुई हैं, तो फुल मेटल जैकेट ये मूवी एक है जो पूरी की पूरी Vietnam वॉर के लिए अमेरिका की जो फोर्स है उसकी ट्रेनिंग और उसके बाद Vietnam में उनको एक्चुअल क्या कंडीशंस झेलनी पड़ती हैं, कितना ज़्यादा टफ था यहाँ पे लड़ना और यहाँ की टोपोग्राफी कितनी ज़्यादा खतरनाक थी, और इस इंसान यानी कि हो ची मिन की पूरी की पूरी जो सूझबूझ थी उसकी वजह से अमेरिका को माफ़ी मांगते हुए एक शर्मनाक, एक ह्यूमिलिएटिंग पीस ट्रीटी करनी पड़ी पेरिस में जाकर के। जैसे आज अमेरिका अफगानिस्तान से निकलने की फिराक में बैठा हुआ है, अमेरिका हार चुका है अफगानिस्तान में, तो अमेरिका ऐसे कई देशों में हारा है, Vietnam में भी हारा है। Vietnam की जो हार है वो अमेरिका के इतिहास में सबसे बुरी हारों में से एक है। अगर आप कोरोना वायरस पैंडेमिक को हटा दीजिए ना, तो कोरोना वायरस पैंडेमिक के बाद सबसे ज्यादा मौतें अगर अमेरिका में हुई हैं किसी एक्सटर्नल चीज की वजह से, तो वो Vietnam वॉर से हुई है। ऑफ कोर्स उनके यहाँ खुद की एक सिविल वॉर हुई थी 1860s में जिसमें काफी मौतें हुई, बट उस समय के रिकॉर्ड्स उतने ज्यादा करेक्ट नहीं है जितने अभी के हैं। और ये तो 1970s और 80s की बात थी।
अब यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं मैप के साथ। देखिए, जब Vietnam का बंटवारा हो गया था ना नॉर्थ और साउथ Vietnam में, तो कुछ मैप ऐसा दिखता था। Vietnam की थोड़ी सी आपको हिस्ट्री बताऊं। ये जो चार देश हैं, थाईलैंड है, लाओस है, कंबोडिया है और Vietnam है, ये चारों मिलाकर के इंडो चाइना बनाते हैं। मतलब ये एक टर्म है, कॉलोनियल टर्म है, जो कि इन चार देशों को दिया गया क्योंकि इंडिया में उस समय ब्रिटेन का शासन था और इंडिया के साथ साथ आप पांचवा देश भूल रहे हैं यहाँ पे जो आता है म्यांमार, तो इसमें भी ब्रिटेन का शासन था। म्यांमार को ब्रिटेन ने पूरी तरीके से 1885 में एनेक्स कर लिया था और 1885 भी वो समय है जब इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी और उस समय का गवर्नर जनरल कौन था भारत का, ये आप मुझे कमेंट थ्रेड में बताइए। फिर फाइनली 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से आप सभी ने ये पढ़ा होगा, म्यांमार को एक सेपरेट नेशन बना दिया गया था। तो 1935 में भारत का गवर्नर जनरल कौन था, ये भी आप मुझे कमेंट थ्रेड में बताइए। तो म्यांमार को छोड़ के ये जो बाकी चार देश है ना, इनको नाम दिया गया था इंडो चाइना। इंडो चाइना क्यों कहते थे? क्योंकि ये इंडिया और चाइना के बीच में थे। आप देखो यहाँ पे चाइना आपको दिख रहा है, Vietnam के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है, और यहाँ पे आपको इंडिया मिल जाएगा अगर आप थोड़ा सा और वेस्ट में जाओगे तो। इंडो चाइना और इस पूरे क्षेत्र पे फ्रेंच का कब्जा था। अगर इंग्लिश जो थे वो भारत को और म्यांमार को कब्जा करके बैठे थे, साथ ही साथ बांग्लादेश भी उन्हीं का था, तो यहाँ पे फ्रेंच का कब्जा था। और जब फ्रेंच पावर्स 1939 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की शुरुआत 1 सितंबर को होती है पोलैंड पर हमले के द्वारा जर्मनी ने जो किया था, उसके बाद जब फ्रेंच भी हार जाता है इस वॉर में, तो Vietnam वाले अपने आप को आजाद घोषित कर देते हैं। बाद में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर की समाप्ति हो जाती है 1945 में, तो Vietnam में क्या था, तब तक कम्युनिस्ट मूवमेंट बहुत ज्यादा आगे बढ़ चुकी थी। क्यों बढ़ चुकी थी? क्योंकि नॉर्थ Vietnam की आप प्रॉक्सिमिटी देखिए चाइना के साथ। चाइना में भी उस समय माओ जेडोंग बहुत ज्यादा पावरफुल हो रहे थे, गांव में अपने बेसेस बना करके अपने आप को मजबूत कर रहे थे। ये बात हमने अलग से चाइना वाले लेक्चर में भी बताई है और चाइना ताइवान की हिस्ट्री में भी बताई है। तो माओ जेडोंग और यहाँ पे हो ची मिन साहब, इन दोनों ने मिलकर के इस पूरे के पूरे क्षेत्र को अपने कब्जे में ले लिया। फाइनली हुआ क्या कि देखिए फ्रांस बहुत कमजोर हो गया था। फ्रांस और ब्रिटेन जो दुनिया की ताकत हुआ करते थे, ऑफ कोर्स इसमें जर्मनी भी था, जर्मनी तो बुरी तरीके से हारा, वो तो बर्बाद हो गया, वो तो दो पार्ट में टूट गया। फ्रांस और यूके भी बहुत ज्यादा कमजोर हो गए। दो मजबूत प्लेयर्स बचते हैं यूएसए और यूएसएसआर, ठीक है। तो अब फ्रांस ने इस उस पे कि हमारे जो देश हैं, हमारे जो पूरे के पूरे कॉलोनाइज्ड वर्ल्ड हैं, वहां पे कम्युनिज्म ना आ जाए, और इस Vietnam को लेकर के ही अमेरिका में एक फेमस डोमिनो थ्योरी आई थी। डोमिनो थ्योरी क्या कहती है मैं आपको अभी बताता हूं। इस डर से कि कहीं यहां पे कम्युनिज्म ना आ जाए, अमेरिका यहां पे वॉर पे कूद जाता है। और वॉर में कैसे कूदता है, वो एक फेक, एक होक्स पूरा का पूरा रचता है कि हमारी सेना पे बहुत बड़ा हमला हुआ। दरअसल वो हमला नहीं हुआ रहता है, लेकिन अमेरिका एक होक्स रचता है कि हमारी सेना पे एक बहुत बड़ा हमला हुआ है, इसलिए हमें इस वॉर में कूदना पड़ेगा। बाद में ये बात साबित भी होती है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। तो यहाँ पे इस पूरे क्षेत्र में डोमिनो थ्योरी, अमेरिका के जो इंटेलेक्चुअल्स थे उनका मानना था कि अगर Vietnam में कम्युनिज्म आ गया तो दूसरे नंबर पे कंबोडिया है वहां पे आ जाएगा, तीसरे नंबर पे थाईलैंड है वहां आ जाएगा, चौथे नंबर पे लाओस है वहां पे आ जाएगा। अभी की आपकी जानकारी के लिए बताऊं कि कंबोडिया भी एक कम्युनिस्ट नेशन है, ये आप याद रखिएगा, Cambodia is also a communist nation. और Vietnam तो जो है वो है। ये सेवनटीन्थ पैरेलल लाइन है। अगर कभी भी आपसे एग्जाम्स में पूछे कि कौन सी पैरेलल लाइन है जिसने कभी नॉर्थ और साउथ Vietnam को अलग किया था, तो याद रखिएगा सेवनटीन्थ पैरेलल लाइन। और ये जो गल्फ ऑफ टोनकिन है ना, ये इसी को लेकर के वो पूरा होक्स रचा था अमेरिका ने। दरअसल अमेरिका को क्या था कि वॉर में कूदना था, लेकिन वॉर में कूदने के लिए उसके पास कोई रीजन होना चाहिए था। तो ये पूरा का पूरा जो होक्स है 1964 में, ये वही समय है जब भारत में प्रधानमंत्री नेहरू की मृत्यु हो चुकी थी और भारत एक वॉर हार चुका था, भारत ऑलरेडी रिसेशन में जा चुका था। तो चीजों को रिलेट करके पढ़ा करिए कि भारत में उस समय क्या हो रहा था, अमेरिका उस समय कहाँ फंसा हुआ था। मैंने आपको इंडिया चाइना के इशू के बारे में जब बताया था तो मैंने उस वीडियो में ये चीज बताई थी कि 1962 में जो मेरा एक वीडियो था the fall of the collapse of communism, तो 1962 में जब क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुई थी, मैंने आपको वो चीज बताई थी ना कि उस समय भारत और चीन चीन के बीच में एक युद्ध चल रहा था। तो भारत चीन का जब युद्ध चल रहा था अक्टूबर 1962 में, उस समय अमेरिका और यूएसएसआर के बीच में क्यूबन मिसाइल क्राइसिस की वजह से बहुत ज्यादा टेंशन्स बढ़ गए थे। वैसे ही जब 1964 में ये होक्स किया गल्फ ऑफ टोनकिन का अमेरिकी सेना ने कि यहाँ पे उनके कई सैनिकों को मारा गया है या कई अमेरिकियों को मारा गया या कोई जहाज था जिसको डुबो दिया गया, उनको तो बस एक कारण चाहिए था कि भैया हमें तो वॉर में कूदना है, हमें एक कारण चाहिए। तो उस होक्स के समय भारत में क्या हो रहा था, भारत में नेहरू जी की मृत्यु हो चुकी थी और उसके बाद हमारे शास्त्री जी पीएम बनेंगे, लेकिन 1965 में हमें दोबारा एक लड़ाई लड़नी पड़ेगी। तो हमने बैक टू बैक दो वॉर्स झेली हैं और उस समय देश में एक्सटर्नल इमरजेंसी भी चल रही थी, ये बात भी याद रखिएगा। दो इमरजेंसी इसी समय लगी है, फिर तीसरी इंदिरा गांधी जी ने जो लगाई थी। इसके बाद अब Vietnam का आज का मैप देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गल्फ ऑफ टोनकिन आपको अपनी जगह पे दिख जाएगा। यहाँ पे अब आपको म्यांमार दिख रहा है। एक बार सबकी कैपिटल्स देख लीजिए। म्यांमार की नेपी ताओ है, बहुत आसान कैपिटल है, बस एक बार थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करके नाम याद रखने की जरूरत है। थाईलैंड की बैंकॉक है, कंबोडिया की फ्नोम फेन है, लाओस की वियंतियाने है। जो Vietnam का नाम है कुछ उससे ही मिलता जुलता ये वियंतियाने है। और Vietnam की जो कैपिटल है वो हैनोई है, यहाँ पे आप देख सकते हो हैनोई को। तो एक बार आप में से कोई ये पांचों देश और इनकी कैपिटल्स अच्छे से कमेंट थ्रेड में लिख दे। अब यहाँ पे आप अगर साउथ Vietnam में देखोगे तो यहाँ पे आपको एक हो ची मिन सिटी भी दिख जाएगा। ये आप देख रहे हो ना, ये हो ची मिन के नाम से एक सिटी भी है। तो ये Vietnam की पूरी की पूरी कहानी थी। अमेरिका यहाँ पे लगभग 20 वर्षों तक फंसा हुआ था। 1954 में हुए जिनेवा कॉन्फ्रेंस के माध्यम से।
इस Vietnam को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया था 1954 में। याद रखिएगा 1956 में जो एक्चुअली आता है अपने फोर्स में, नॉर्थ में जो Vietnam था वहां पे कम्युनिस्ट थे, नॉर्थ का जो Vietnam था यहाँ पे कम्युनिस्ट थे, जैसे कि नॉर्थ कोरिया में कम्युनिस्ट हैं। इसको आप बहुत सिंपली रिलेट कर सकते हो कि ये जो नॉर्थ Vietnam है ना, यहाँ पे कम्युनिस्ट थे, यहाँ पे हो ची मिन बैठा हुआ था, जैसे कि नॉर्थ कोरिया में आज कम्युनिस्ट हैं। और साउथ Vietnam से अमेरिका घुसा था, ये कैपिटलिस्ट पूरा का पूरा फ्रंट था। लेकिन आखिरी में अमेरिका को यहां से जाना पड़ेगा और ये पूरे Vietnam का यूनिफिकेशन हो जाएगा। तो ये इंसिडेंट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि Vietnam का तो दरअसल यूनिफिकेशन हो गया और अमेरिका को यहां से जाना पड़ा। देखिए अमेरिका में जो पब्लिक पॉलिसी थी वो बहुत ही ज्यादा विरोध में चली गई। जब लोगों ने टीवी पे देखना चालू किया, उस समय नाइनटीन सेवेंटीज का जो समय है वो टीवी का भी रेवोल्यूशन हुआ, घर घर टीवी आ गई। तो लोगों ने जब देखना चालू किया, मीडिया का वहां पे फैलाव हुआ कि कैसे ये लोग पूरा का पूरा अमेरिकी सेना Vietnam में क्या ह्यूमन राइट्स और इतना ज्यादा वायलेशन कर रहे हैं। तो ह्यूमन राइट की जो अवधारणा है ना थोड़ी बहुत, वो उसी समय आने लगी थी नाइनटीन सेवेंटीज में। और अगर आप याद रखो तो 1972 में ही इन्वायरमेंट को लेकर के पहला कन्वेंशन स्टॉकहोल्म कन्वेंशन भी हुआ था। तो स्टॉकहोल्म कौन से देश की राजधानी है आप मुझे कमेंट थ्रेड में बताएंगे। तो अगर आप चीजों को रिलेट करते हुए चलेंगे ना तो आपको ऐसे फायदा होता जाएगा कि नाइनटीन सेवेंटीज का समय ह्यूमन राइट्स को लेकर के लोगों में जागरूकता जागी, एनवायरमेंट्स के अधिकार को लेकर के लोगों में जागरूकता जागी, क्लाइमेट चेंज को लेकर के लोग समझना चालू किए, ओजोन लेयर का डिप्लीशन हो रहा था, सबको समझ में आने लगा कि भैया ये सब तो गलत हो रहा है। तो ये कुछ नाइनटीन सेवेंटीज एटीज से ये पूरी अवधारणा जो एक होती है वो चालू होती है। तो अमेरिका को फाइनली यहाँ पे अब ह्यूमिलिएशन अमेरिका का हो रहा था, अमेरिका भाग तो सकता नहीं था क्योंकि लड़ाई तो जीत नहीं पाया था, साउथ Vietnam से कभी भी नॉर्थ Vietnam को कैप्चर तो कर नहीं पाया। तो 1973 में उसने पेरिस में एक पीस अकॉर्ड कर लिया, ठीक है। अब Vietnam की आगे की कहानी पे चलते हैं। देखिए 1976 से लेकर के 1986 तक Vietnam एकजुट होने के बाद से ये पूरी तरीके से आइसोलेटेड रहा। 1986 में, 1986 कौन सा समय है? भारत में इस समय राजीव गांधी की सरकार चल रही है, उनको आए हुए सत्ता में दो वर्ष हो चुके हैं और भारत में लगभग कंप्यूटर की भी इसी समय शुरुआत होती है। और इसके बाद कुछ और चीजें भारत में होती हैं, जैसे कि 1986 में ही राजीव गांधी ने श्रीलंका में जाकर के श्रीलंका की सरकार के साथ एक पूरा का पूरा अपना म्यूचुअल एग्रीमेंट कर लिया था कि हम एलटीटीई को हराने में आपकी मदद करेंगे, भारतीय सेना आपकी मदद करेगी, भारत की तरफ से एलटीटीई को सपोर्ट नहीं दिया जाएगा, ये बात थी। तो यहां से आप ऐसे समझ सकते हो। इसी समय एक ऑपरेशन हुआ था मालदीव्स में, तख्ता पलट हो रहा था, भारत ने भेजा था अपना एक ऑपरेशन करने के लिए और वो ऑपरेशन सक्सेसफुल था। उस ऑपरेशन का नाम अगर आप में से किसी को याद हो तो आप मुझे कमेंट थ्रेड में बताइए। अब ये मिरेकल पे आते हैं। देखिए 1986 में बहुत से रिफॉर्म्स हैं जो कि Vietnam ने किए। Vietnam में एक सिंगल पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ Vietnam. जैसे हम कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना पढ़ते हैं ना, सीपीसी, वैसे ही कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ Vietnam है।
तो सिंगल पार्टी रूल है, अथॉरिटेरियन सरकार है, कम्युनिस्ट रूल है Vietnam के साथ साथ ये पूरे के पूरे क्षेत्र में। आज अगर दुनिया में पांच कम्युनिस्ट देश बचे हुए हैं जो कि अपने आप को कम्युनिस्ट कहते हैं, तो इसमें सी से दो देश हैं, एक तो क्यूबा है, एक चाइना है, फिर आपका एक Vietnam है, एक नॉर्थ कोरिया है और एक लाओस है। ये सारे के सारे देश आप देख लो। रशिया भी एक कम्युनिस्ट देश है, बट काफी मामलों में वो कम्युनिज्म से इतर हो चुका है। हालांकि वन पार्टी रूल, एक वन लीडर रूल तो वहां पे भी है, तो आप इसको इसमें रशिया को भी इंक्लूड कर सकते हो। तो मोटा मोटी आप याद रखो, दो तो आपके ईस्ट एशिया और साउथ साउथ ईस्ट एशिया में हो गए, नॉर्थ कोरिया ईस्ट एशिया में आ गया, चाइना भी ईस्ट एशिया में आ गया, क्यूबा आपका सेंट्रल अमेरिका में हो गया, अगर आप पूरे अमेरिका में देखो तो इकलौता क्यूबा हो गया, लाओस भी यहाँ पे आ गया और रशिया तो है ही है। अब यहाँ पे हम आगे चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो पूरी की पूरी मिरेकल है ये कैसे पॉसिबल हुई। तो दरअसल ये पूरा का पूरा एक एडिटोरियल है जो कि कई बड़े अखबारों में छपा और उसी से ये पूरा का पूरा वीडियो का आइडिया भी लिया गया है और थोड़ी सी Vietnam की हिस्ट्री वो अलग से मैंने ऐड की है अपनी तरफ से। तो अब हम इस पे चलते हैं, इस एडिटोरियल पे बेसिकली हम चर्चा कर रहे हैं। तो जब चाइना ने अनाउंस किया सबसे पहले 30 दिसंबर को, दिसंबर का अंत हो चुका था 2019, सब लोग न्यू ईयर मना रहे थे, 2020 की शुरुआत हो चुकी थी, किसी ने नहीं सोचा था कि 2020 ऐसा जाएगा। तो 1 जनवरी को जितना न्यू ईयर मनाना था मना लिया गया, जनवरी फरवरी थोड़ा सा मजे किए दुनिया ने, लेकिन मार्च से हालत खराब होने लगी। तो जब नोवेल कोरोना वायरस के आने की सूचना ही मिलती है तो ईस्ट एशिया के जितने भी कंट्रीज थे, इन्होंने पहले भी चाइना के साथ बहुत से Vietnam, मतलब 2004 में भी जब सार्स सीओवी आया था तो इन्होंने ये सब झेला था। हम लोगों ने क्या था, झेला नहीं था, हम लोगों को नहीं पता था, तो हम लोगों की मास्क लगाने की, सैनिटाइज करने की आदत नहीं हुई थी। अब हम लोग भी झेल चुके हैं तो हम लोग की भी आदत है। नेक्स्ट जब भी कोई वायरस आएगा, पैंडेमिक अकर करेगा, जो कि होना है, आज नहीं तो कल तो होना ही है, 20 साल बाद 30 साल बाद होना है, नोबडी नोज, बट होना है, ये कंफर्म है, क्योंकि जंगल तो आप काटोगे ही काटोगे, वरना बिल्डिंग्स कैसे बनाओगे, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे बनाओगे। तो जब चाइना ने पहला ही अनाउंस किया था तो Vietnam में 100 मिलियन जो उनके सिटीजन्स हैं, 100 मिलियन का मतलब 10 करोड़ से ज्यादा नागरिक रहते हैं Vietnam में, तो उन्होंने सबको शुरुआत कर दी थी कि आप अपने कॉन्टैक्ट्स को ट्रेस कीजिए, कॉन्टैक्ट्स ऑफ कॉन्टैक्ट्स को ट्रेस कीजिए और उनके भी कॉन्टैक्ट्स को ट्रेस कीजिए। मतलब आप अगर किसी के कॉन्टैक्ट में आ रहे हो, आपको वायरस हुआ है, तो आप उनको ट्रेस करना चालू करो, आइडेंटिफाई करना चालू करो, सेपरेट करके उनको क्वारंटीन करना चालू करो। ये प्रक्रिया उसी समय शुरू हो गई। आज अगर विश्व में टॉप 5 देश जिनमें मिनिमम डेथ्स हुई हैं इस वायरस की वजह से, तो उसमें Vietnam है। Vietnam चीन के साथ बॉर्डर भी शेयर करता है, इसके अलावा ताइवान भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, न्यूजीलैंड भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये कुछ चुनिंदा देश हैं जहाँ पे मिनिमम मौत हुई है। आप इसमें नॉर्थ कोरिया को भी जोड़ सकते हो, लेकिन वहां पे जितने लोगों को हुआ उनको तो सीधे गोलियों से उड़ा दिया गया। तो वहां पे कोरोना वायरस जिनको हो जाता है उनकी मौत हो जाती है। क्यों? क्योंकि गोली से उड़ा देता है। नाम क्या है यहाँ के तानाशाह का, कॉमेंट थ्रेड में बताइए। तो टॉप 5 कंट्रीज जिनमें पर मिलियन यानी 10 लाख लोगों में एक डेथ होती है, तो उसमें Vietnam शामिल है।
अब जब भैया आपके यहाँ डेथ कम हुई, आपकी इकोनॉमी तेजी से खुलेगी ना, आपके यहाँ डेथ हो नहीं रही है, आपके यहाँ केसेस कम आ रहे हैं, लोगों को विश्वास जाग जाता है। तो Vietnamese economy जो थी वो ज्यादा लॉकडाउन तो इसने कुछ झेला ही नहीं, ये जल्दी से जल्दी खुल गई जब पूरी दुनिया फाइट कर रही थी। देखिए जब जनवरी और फरवरी में हम लोग आराम से मजे कर रहे थे और सोच रहे थे सब कुछ नॉर्मल चल रहा है, उस समय Vietnam ने ये सारी चीजें जो होती है ना, ट्रेसिंग, ट्रैकिंग, ये जितनी भी चीजें हैं, कॉन्टैक्ट को समझना, क्वारंटीन, ये सारा कुछ कर लिया था। मार्च में जब पूरी दुनिया जाने लगी लॉकडाउन्स में और सारी फैक्ट्रीज बंद हो गई, तो Vietnam की इकोनॉमी वो सारी चीजें सप्लाई कर रही थी जितनी वो कर सकती है। जाहिर सी बात है पूरी दुनिया का पेट नहीं भर सकती, लेकिन फिर भी जितनी कर सकती है अपनी कैपेसिटी के हिसाब से वो तो कर रही थी ना। तो इसीलिए इसको माना जा रहा है कि ये कुछ उन चुनिंदा देशों में से एक होगा, छोटे देशों में, हालांकि ये बड़ा देश तो नहीं है ना कहा जा सकता है, जो फाइनेंशियल ईयर 2020 और 21 में ग्रो करेगा। अब ये पॉसिबल कैसे हुआ, Vietnam ने क्या किया? तो देखिए Vietnam ने वही किया जो जापान ने 1970s और 80s में किया था। फिर जापान जापान में स्टैगफ्लेशन और पूरा स्टैग्नेशन हो गई इनकी इकोनॉमी 20 साल से। शिंजो आबे ने आबे इकोनॉमिक्स के द्वारा बहुत सी कोशिश की, हालांकि वो काफी हद तक सफल भी हुए, बट उनके जाने के बाद से अब देखते हैं कि शुगा जी क्या करते हैं। फिर चाइना ने उसी मिरेकल को फॉलो किया 1990s और 2000s में। यहाँ पे एक जीरो और होगा, माफ कीजिएगा, ये 2000 के आसपास की बात है, 1990 से 2000 के आसपास की। और पैंडमिक के बाद देखा जा रहा है कि Vietnam ने भी बहुत सी इन्वेस्टमेंट को गेन किया है। अब देखिए ये सभी को पता है कि चाइना प्लस वन की पॉलिसी पे दुनिया भर की कंपनीज काम कर रही हैं। जैसे जापान है, जापान ने अपनी कंपनीज को कहा कि तुम चाइना से बाहर निकलो, तुम्हें जो भी सब्सिडी होगी वो गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगी। मैंने अलग से इसका एक लेक्चर बनाया था, उसमें मैंने बताया था कि ईस्ट एशिया के बाकी देशों में जाने के लिए, आसियान देशों में जाने के लिए और साथ ही साथ भारत और बांग्लादेश में जाने के लिए जापान जो है वो अपनी कंपनीज को सब्सिडी दे रहा है। तो इसमें जो 90% कंपनीज चाइना छोड़ के आ रही है ना, वो Vietnam जा रही हैं, वो कहीं भी नहीं जा रही हैं, सिर्फ Vietnam जा रही हैं, क्योंकि Vietnam के पास चीप लेबर है, यहाँ पे प्रो इंडस्ट्रियल पॉलिसीज हैं, चीप लेबर है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं और क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है। और अगर आप एक बार मैप देखो ना Vietnam का, ये पूरा का पूरा तो पोर्ट है, यहाँ सब के सब ये जितने भी क्षेत्र हैं ना पोर्ट के कोस्टल सिटीज, ये सारे के सारे SEZ है। सारा का सारा जो माल होता है फैक्ट्रीज से अंदर से बन करके आता है, पोर्ट्स पे आता है। ज्यादा बड़ा देश भी नहीं है, तो यहां से यहां तक की जो दूरी है वो भी बहुत ज्यादा नहीं है, आराम से ट्रांसपोर्टेशन होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है ही है, तो यहां से सीधे माल लद करके गाड़ियों में समुद्र के रास्ते से पूरी दुनिया में पहुंचता है। तो यहां पे ये चीज का फायदा मिल रहा है। पिछले तीन दशकों में अगर आप देखेंगे तो जो एवरेज इनकम है ना पर वियतनामी की, वो बढ़ करके तीन हजार डॉलर से ज्यादा हो चुकी है, और ये भारत और बाकी देशों से भी ज्यादा है। भारत की कितनी है एवरेज इनकम? बाईस सौ डॉलर है।
एक बार एवरेज इनकम आपको बता दूं, ये 2200 डॉलर जो एवरेज इनकम है ये सालाना है। पहली बात तो ये याद रखिएगा कि एक साल में भारत की जो पर कैपिटा इनकम है वो 2200 डॉलर है, ठीक है, साल भर में। अब 2200 को आप 70 से लगभग मल्टीप्लाई करोगे तो आपको पता चलेगा एक एवरेज इंडियन साल भर में कितना कमाता है। Vietnam की ये 3000 डॉलर से आगे निकल चुकी है। चाइना की ये ten thousand, ten thousand five hundred dollars है। चाइना जिसकी जनसंख्या भारत से भी ज्यादा है उसकी पर कैपिटा इनकम भारत से 5 गुना है। और अगर आप अमीर देशों को देखेंगे तो उनकी ये 50,000 डॉलर से भी ज्यादा होती है। अगर आप यूरोपियन देशों को देखें, ताइवान को देखें, ऐसे देशों को देखें, कतर को देखें, कतर में तो ये और भी ज्यादा है क्योंकि कतर की पॉपुलेशन ही 3 से 4 लाख है। तो ये चीज याद रखिएगा कि ये कैसे होता है। अब जो रेशियो है उन लोगों का जो एक दिन में दो डॉलर, दो डॉलर मतलब अगर आप इंडियन रुपी में देखो तो 150 रुपए मान लो, 140 मान लो, मनरेगा की मजदूरी मान लो, तो जो लोग 150 रुपया से कम एक दिन में पाते हैं उनका जो परसेंटेज है वो 60% हुआ करता था, गिर करके 5% से कम हो गया, मतलब लगभग 12 टाइम्स ये फॉल हुआ है। आप देख रहे हो ना, ये एक एक चीज मैं आपको बहुत अच्छे से समझा रहा हूं आपकी आंसर राइटिंग के लिए, या कभी भी आपसे इकोनॉमी से रिलेटेड कोई इशू पूछा जाए, इंटरनेशनल रिलेशंस के अलग अलग क्वेश्चंस में आपसे Vietnam की एक मिरेकल के बारे में सीधे क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि ये एडिटोरियल है, एडिटोरियल से सीधे क्वेश्चन बनते हैं। तो आपके पास ये ये पॉइंट्स रहेंगे, तो अपनी नोटबुक में इन्हें नोट करते जाइए, या जो भी आप अपने नोट्स बनाते हैं उसमें ये लिखिए जरूर। फोन में बनाते हैं फोन में भी लिखिए, एवर नोट पे बनाते हैं उस पर भी लिखिए। तो 5% से ये कम हो चुकी है 60% से गिर के, यानी ये 12 गुना कम हुई है। और इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि आधारभूत संरचनाओं पे जो होने वाला खर्चा है वो 8% हो गया है जीडीपी का। मतलब अगर जीडीपी 1 लाख करोड़ की है तो उसमें से 8,000 करोड़ जो है वो इस पे खर्च हो रहा है, ठीक। पिछले 5 साल में जो एफडीआई है Vietnam में वो 6% से ज्यादा बढ़ा है जीडीपी का, और ये हाईएस्ट है किसी भी इमर्जिंग कंट्री में। अब इन्होंने क्या करा, क्या करा है, स्कूल्स पे भी अच्छा खर्च किया है, एजुकेशन पे बहुत अच्छे से खर्च किया है, वहां पे लोगों को टेक्निकल एजुकेशन, स्किल, लेबर, ये सारी चीजें मिली, तो इनकी वजह से इनके जो स्कूल्स हैं वहां पे वेल एजुकेटेड लोग हैं, एवरेज वेजेस जो हैं लोगों के वो भी बढ़े हैं, क्योंकि वो हाईली स्किल्ड हैं। भारत की तरह नहीं कि बस रटाया जा रहा है यहाँ पे, ऐसा कुछ नहीं हुआ। स्किल्ड लेबर की वजह से भारत, इनकी जो इकोनॉमी है वो बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है, और ये उतनी ज्यादा तेजी से आगे बढ़ रही है जितना इमेजिन, इमेजिन किसी ने भी नहीं किया था। अब देखिए यहाँ पे दो चीजें हैं अब इंपॉर्टेंट। एक तो भारत यहाँ से क्या सीख सकता है, इसके बाद हम क्रिटिसिज्म्स देखेंगे कि Vietnam में क्रिटिसिज्म क्या है, क्या क्या ऐसा है जिसकी वजह से Vietnam फॉल कर सकता है, Vietnam का आगे विनाश हो सकता है। तो पहले तो भारत के सीखने के लिए क्या है, भारत के लिए लेसन ये है कि जो हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ और सोशल इक्विटी है, हम ये मानते हैं कि जैसे जैसे हमारी इकोनॉमी ग्रो करेगी, जैसे आज आप कहते हो भारत की इकोनॉमी है 2.9 ट्रिलियन डॉलर्स, है ना। इसे अगर आप रुपीज में करोगे तो ये 208 लाख हो गया, लाख करोड़, एक ट्रिलियन का मतलब एक लाख करोड़ होता है, तो ये डॉलर्स में है। हम दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी है, हम फॉल कर रहे हैं 20% लगभग हमारा क्या कहते हैं इस बार कॉन्ट्रैक्शन होगा, तो हो सकता है हम फ्रांस और यूके से फिर पीछे होकर के सातवें नंबर पे पहुंच जाएं। पांचवें पे फ्रांस आ जाए, छठे पे यूके और सातवें पे हम, क्योंकि हमारा फॉल ज्यादा हो रहा है। हालांकि यूके का भी काफी हो रहा है, बट ये देखना होगा कि हम कहां पहुंचते हैं। फिर भी ये कॉन्ट्रैक्ट करेगी, ये ढाई ट्रिलियन के आसपास आएगी, इतना तो ये करनी ही करनी है। तो हमारा ये मानना है कि अगर हम पांच ट्रिलियन की इकोनॉमी कर लेंगे, देखिए भारत का क्या मानना है, यहां पे लेखक की मैं आपको बात बता रहा हूं जो राइटर है, उनका कहना है कि भारत के जो पॉलिसी निर्माता हैं वो ये सोचते हैं कि अगर हमारी इकोनॉमी की साइज 2.9 ट्रिलियन से बढ़ के 5 ट्रिलियन हो जाएगी, जो कि केंद्र सरकार का सपना है 2024 तक के लिए हमारे प्रधानमंत्री जी का, तो सोशल इक्विटी भी आ जाएगी, मतलब सामाजिक रूप से समानता आ जाएगी। बट ऐसा तो नहीं है ना, आज अगर हम इकोनॉमी में रिकवरी देखें तो वो के शेप में हो रही है, मतलब कुछ कंपनीज हैं जो आप कैटेगरी वन की मान लो, वो बहुत तेजी से रिकवर करते हुए आगे जा रही हैं, जियो का नाम आप इसमें ले सकते हो, अंबानीज अडानीज का, और दूसरी तरफ वो कंपनीज हैं जो कि सीधे नीचे की तरफ जा रही हैं, जो परफॉर्म ही नहीं कर पा रही हैं। तो इकोनॉमी में बहुत ज्यादा डिवीजन हो चुका है। तो सोशल इक्विटी जो है वो इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ आएगी, ये अगर आप मानते हो तो ये पूरी तरीके से मिथ्या है, ये गलत है। आपको रैपिड ग्रोथ करनी है पर कैपिटा जीडीपी, हर व्यक्ति के हाथ हाथ में जो जीडीपी है उसका ग्रोथ उसको मिलना चाहिए, ह्यूमन डेवलपमेंट तभी पॉसिबल होगा। मतलब ऐसा ना हो कि सारी की सारी संपत्ति कुछ चुनिंदा लोगों के हाथ में हो। सिंपल सी बात है, अंबानी अडानी के हाथ में करोड़ों नहीं अरबों नहीं होने चाहिए, और बाकी जितने भी आपके जो सबसे नीचे अंत्योदय समाज के लोग हैं जिनके पास कुछ भी नहीं है, उनके पास ये चीजें मुहैया कराई जानी चाहिए। तो सिर्फ इकोनॉमी के बढ़ने से कुछ नहीं होगा, इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ साथ सोशल इक्विटी नहीं आएगी। सोशल इक्विटी तब आएगी जब ये जो आपको वेल्थ जनरेट हो रही है ये समाज के हर तबके को मिलेगी। भारत को साथ ही साथ अपने एजुकेशन सिस्टम को काम करने के लिए जरूरत है, तो भैया न्यू एजुकेशन पॉलिसी तो आ चुकी है, क्या क्या सैलिएंट फीचर्स है बताइए। और यहाँ पे स्किल डेवलपमेंट को भी इंपॉर्टेंस दी जाने की जरूरत है, ट्रेनिंग की भी जरूरत है। तो वही बात है कि हाईली स्किल्ड लेबर तभी होगा ना जब उसको वो एजुकेशन मिलेगी। अब आप कोई भी जॉब करने जाते हो, आपकी अलग से ट्रेनिंग की जाती है, अगर ये ट्रेनिंग आपके स्कूल और कॉलेजेस में हो जाए तो उस जॉब के लिए आपको वो नहीं करना पड़ेगा, बट भारत में ऐसा होता ही नहीं है। अब फाइनली आते हैं क्रिटिसिज्म पे। तो आई होप आपने काफ़ी कोऑपरेट किया इस वीडियो में। दो मिनट में इसे ख़त्म करते हैं, और आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा इस पूरे के पूरे वीडियो को, काफ़ी मेहनत लगती है इसको बनाने में और आपका पूरा साथ हमें चाहिए। तो Vietnam के लिए जो पूरा खतरा है वो क्या है, वो ये है कि उसका ऑटोक्रेटिक रूल है। ऑटोक्रेटिक मतलब यहाँ पे वन पार्टी सिस्टम है, वन पार्टी सिस्टम है। और अक्सर ये देखा गया है कि जो ऑटोक्रेट्स होते हैं, जो तानाशाह होते हैं, जब उनको अनचेक्ड उनके पास पावर होती है, मतलब उनकी शक्ति पे रोक टोक करने वाला कोई नहीं है, तो उनकी जो विम्स और एक्सेसेस होते हैं उसकी वजह से डेवलपमेंट डीरेल हो जाती है। मतलब एक पटरी पे गाड़ी चल रही है तो वो गाड़ी नीचे चली जाती है, ये कहने का मतलब है। अब ज्यादातर जो Vietnam में स्टेट कंपनीज हैं, राज्य की कंपनीज हैं, उनको प्राइवेटाइज किया गया है, लेकिन जो गवर्नमेंट के साथ कंपनीज हैं, ठीक है, जो गवर्नमेंट के साथ कंपनीज हैं, जो गवर्नमेंट कंपनीज हैं, वो बहुत ही ज्यादा ह्यूज हैं। जैसे वो भारत की तरह एलआईसी की तरह है, मतलब कई कंपनीज ऐसी हैं जो कि एलआईसी से भी ज्यादा बड़ी साइज की हैं। और लगभग वन थर्ड जो इकोनॉमिक आउटपुट होता है Vietnam का, वो सरकारी कंपनियों से होता है, मतलब कि स्टेट ओन्ड कंपनीज के द्वारा होता है। अब देखिए, किसी भी देश की इकोनॉमी के लिए वहां का बैंकिंग सिस्टम स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। अब Vietnam में क्या है, जो सरकारी कंपनीज हैं उनके पास बहुत से बैड लोन्स हैं जो बाद में एनपीएज हो जाएंगे। तो अगर ये बहुत ज्यादा हो जाते हैं तो एक खतरा रहता है कि अगर ये बैंकिंग सिस्टम को लेकर डुबाना चालू करेंगे तो एक डोमिनो इफेक्ट आ जाएगा, मतलब एक बैंक गिरेगा, दूसरा गिरेगा, तीसरा गिरेगा, और जब बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स करेगा तो अल्टीमेटली आपकी इकोनॉमी भी कोलैप्स करेगी। तो ये एक खतरा है। तो ये दो क्रिटिसिज्म हो गए Vietnam के। अगर आपको आंसर राइटिंग करनी है तो आप यहाँ पे ये क्रिटिसिज्म भी मेंशन कर सकते हो। बाकी आपको पॉइंट्स लर्न करना है तो मैंने यहाँ पे आपको बहुत से पॉइंट्स बताए, गवर्नमेंट स्पेंडिंग के बारे में, इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में, पर डे की जो इनकम है उसके बारे में और पर कैपिटा इनकम के बारे में, इकोनॉमी के साइज मैंने आपको बताए, और इसके अलावा जापान की कैसे सक्सेस हुई थी, चाइना साउथ कोरिया की कैसे हुई थी। तो आपसे कभी भी एशियन इकोनॉमी पे जो भी ग्रोथ हुई है ना, इंटरनेशनल रिलेशंस में आपसे एसे राइटिंग में या आंसर राइटिंग में पूछेगा तो आप इस पर अच्छा खासा एक दो से तीन पेज का तो वर्क कर ही सकते हो। अगर आपके पास थोड़ी सी भी बेसिक नॉलेज है तो आप आराम से 400-500 शब्दों में ये इसे लिख सकते हो। तो आप इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इस वीडियो को टीम पीटी की तरफ से ये रिसोर्सेज आप ही के लिए हैं, इनमें एनरोल कीजिए और इनका लाभ उठाइए। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद। इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आपके निरंतर सपोर्ट की हमें ज़रूरत है, है ना। तो इसे जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं करिए और लगातार अपना सपोर्ट बनाए रखिए। वीडियो को अगर व्यू करना है तो लाइक ज़रूर कीजिए, लाइक करने में आपका कोई नुकसान नहीं है, और एक कॉमेंट तो कर दिया करो भाइयों।